नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel SUNBIK Classes में। आज का वीडियो है स्पीडी वार्षिकांक के मई 2024 एडिशन में दिया हुआ आर्थिक परिदृश्य। आइए देखते हैं इसके इंपॉर्टेंट वन लाइनर। वरिष्ठ नागरिकों की जमा राशि बढ़ी। वित्त वर्ष 2024 में सरकार को सत्ताईस हजार करोड़ रुपए का कर प्राप्त हुआ, सत्ताईस हजार करोड़ रुपए का। वित्त वर्ष 2024 में भारत का फार्मास्यूटिकल निर्यात बढ़कर 28 बिलियन डॉलर हुआ। चाइना मोबाइल को पीछे छोड़ जियो दुनिया की शीर्ष टेलीकॉम कंपनी बनी। जियो दुनिया की शीर्ष टेलीकॉम कंपनी बनी। रत्न और आभूषण क्षेत्र को भारत सरकार ने एईओ का दर्जा दिया। एलआईसी दुनिया का सबसे मजबूत बीमा ब्रांड के रूप में बरकरार। यस बैंक ने पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए भारतीय ओलंपिक संघ के साथ साझेदारी की। कौन से बैंक ने? यस बैंक ने पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए। Grid controller of India limited को मिनी रत्न का दर्जा मिला। Grid controller of India limited को। भारत में गरीबी पाँच परसेंट से नीचे आई, नीति आयोग सीईओ का रिपोर्ट। वर्ष का सर्वश्रेष्ठ प्रौद्योगिकी बैंक पुरस्कार साउथ इंडियन बैंक को प्रदान किया गया। भारत की यूपीआई सेवाएं श्रीलंका और मॉरिशस में और रुपे कार्ड सेवाएं मॉरिशस में लॉन्च की गई। यूपीआई सेवाएं श्रीलंका और मॉरिशस में, रुपे कार्ड मॉरिशस में। ईपीएफओ द्वारा जमा पर ब्याज दर 8.1% से 8.2% कर दी गई है। ईपीएफओ द्वारा जमा पर ब्याज। आरबीआई ने पेटीएम पेमेंट्स बैंक को क्रेडिट लेन देन बंद करने का निर्देश दिया है। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक को फिन केयर बैंक के साथ विलय की मंजूरी। भारत हांगकांग को पीछे छोड़ वैश्विक स्तर पर चौथा सबसे बड़ा इक्विटी बाजार बन गया। सैमसंग को पीछे छोड़ एप्पल शीर्ष स्मार्टफोन निर्माता बना। भारत विश्व स्तर पर दूसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक बन गया। भारत विश्व स्तर पर दूसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक बन गया। भारत रूसी ईंधन का सबसे बड़ा आयातक बन गया। भारत रूसी ईंधन का सबसे बड़ा आयातक बन गया। एसबीआई को पछाड़ एलआईसी देश की सबसे मूल्यवान पीएसयू बन गई। वित्त मंत्री भारत का लक्ष्य 2028 तक 5 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था करना है। टीसीएस का को दूसरा सबसे मूल्यवान आईटी ब्रांड की दर्जा दिया गया। टीसीएस को दूसरा सबसे मूल्यवान आईटी ब्रांड का दर्जा दिया गया। इंडसइंड बैंक ने सम्मान रुपे क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया। सम्मान रुपे क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया। भारतीय स्टेट बैंक ने सोलर प्रोजेक्ट के लिए जर्मन विकास बैंक के साथ लाइन ऑफ क्रेडिट पर हस्ताक्षर किया। जर्मन विकास बैंक के साथ। इरडई ने मौजूदा बैंक बीमा ढांचे की समीक्षा के लिए जे मीना कुमारी की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया। J Meena Kumari. Patna central banking digital currency CBDC का उपयोग करने वाला पहला नगर निगम बन गया। आरबीआई ने हर पेमेंट डिजिटल मिशन शुरू किया। अमेरिका भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार के रूप में उभरा। केरल भारत का पहला डिजिटल बैंकिंग राज्य बन गया। इंदौर हरित बॉन्ड जारी करने वाला भारत का दूसरा नगर निकाय बना। आईटीसी लिमिटेड दुनिया की तीसरी सबसे मूल्यवान तंबाकू कंपनी बनी। आईटीसी लिमिटेड। कोविड नाइन्टीन के लिए नए वेरिएंट का नाम जे एन वन है। जे एन वन है। भारत का विदेशी मुद्रा भंडार बढ़कर छः सौ सत्रह दशमलव।
तीन अरब डॉलर हुआ। उत्तर प्रदेश भारत की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया। इंडिगो एक साल में 100 मिलियन यात्रियों तक पहुंचने वाली पहली भारतीय एयरलाइन बनी। इंडिगो एक साल में 100 मिलियन यात्रियों तक पहुंचने वाली पहली भारतीय एयरलाइन बनी। महाराष्ट्र राज्य एफडीआई प्राप्तकर्ता के रूप में देश में शीर्ष स्थान पर रहा। बीओआई ने महिलाओं के लिए नारी शक्ति बचत खाता लॉन्च किया। नारी शक्ति बचत खाता। आरबीआई ने स्वास्थ्य सेवा और शिक्षा के लिए यूपीआई की सीमा को बढ़ाकर पाँच लाख रुपये कर दी। एस एंड पी भारत 2030 तक दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था। शहरी क्षेत्रों में बेरोजगारी दर सात दशमलव दो परसेंट से घटकर छः दशमलव छः परसेंट हो गई। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने श्रीलंका के त्रिंकोमाली में भारतीय स्टेट बैंक की शाखा का उद्घाटन किया। हिताची पेमेंट बैंक ने National Payments Corporation of India के सहयोग से भारत का पहला यूपीआई एटीएम लॉन्च किया। एचडीएफसी बैंक केंद्रीय बैंक डिजिटल मुद्रा सीबीडीसी को interoperable UPI QR code से जोड़ने वाला पहला बैंक बन गया। एसबीआई भारत 2027 तक दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था। भारत ने सकल घरेलू उत्पाद में चार ट्रिलियन डॉलर का आंकड़ा पार किया। स्वीडन की साब भारत की रक्षा परियोजना में 100 परसेंट एफ हासिल करने वाला पहली विदेश कंपनी बन गई। भारतीय रिजर्व बैंक को change maker of the year पुरस्कार दिया गया। देश में महिला श्रम बल की हिस्सेदारी 2022-23 में सैंतीस परसेंट हुई। गूगल ने भारत में डीजी कवच प्रोग्राम लॉन्च किया। गूगल ने भारत में डीजी कवच प्रोग्राम लॉन्च किया। आईडीएफसी को आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के साथ विलय के लिए सीसीआई ने मंजूरी दी। कर्मचारियों और पेंशन भोगियों का महंगाई भत्ता छियालीस परसेंट कर दिया गया। सिटी यूनियन बैंक ने भारत का पहला वॉइस बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण बैंकिंग ऐप लॉन्च किया। सिटी यूनियन बैंक ने भारत का पहला वॉइस बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण बैंकिंग ऐप लॉन्च किया। इंडियन बैंक ने वित्तीय समावेशन सेवाओं को बढ़ावा देने के लिए आईबी साथी पहल शुरू की। आईबी साथी पहल शुरू की। विभिन्न एजेंसियों द्वारा भारत की जीडीपी वृद्धि दर अनुमान। मूडीज रेटिंग एजेंसी 2022-23 में छः दशमलव आठ परसेंट था, लेकिन तेईस चौबीस में छः दशमलव एक परसेंट। क्रिसिल एजेंसी का छः दशमलव जीरो परसेंट दो हज़ार तेईस चौबीस का जीडीपी वृद्धि दर अनुमान देखिए। फिंच रेटिंग एजेंसी का सिक्स दशमलव three percent, India rating and research का है सिक्स दशमलव सेवन परसेंट, इक्रा रेटिंग एजेंसी का छः दशमलव पाँच परसेंट, I am F अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का कितना है तो ये छः दशमलव सात परसेंट। विश्व बैंक का, वर्ल्ड बैंक का अगर बात करते हैं तो सात दशमलव पाँच परसेंट, राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एन एस ओ के दो हज़ार तेईस चौबीस में सात दशमलव तीन परसेंट। संयुक्त राष्ट्र की अगर हम बात करें तो ये छः दशमलव दो परसेंट है। ये था भारत की जीडीपी वृद्धि दर का अनुमान विभिन्न संस्थाओं के द्वारा। और ये वीडियो था आर्थिक परिदृश्य का। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।